सलमान खान के घर गैलेक्सी अपार्टमेंट में लॉरेंस बिश्नोई के नाम से बुक हुई कैब पहुँचने से हड़कंप मच गया। कैब देखकर पुलिस वालों के हाथ पैर फूल गए। पुलिस ने कैब का चप्पा चप्पा छान मारा। डर था कि कहीं कैब में बम न हो जो पूरे गैलेक्सी अपार्टमेंट को उड़ा दे। दरअसल देर रात गैलेक्सी अपार्टमेंट पर जो हुआ, उसने सलमान और उनके परिवार की साँसें अटका दी। लॉरेंस बिश्नोई के नाम से बुक कैब गैलेक्सी के अंदर तक पहुँच गई। इस बारे में जानकारी मिलते ही वहाँ के वॉचमैन ने फौरन पुलिस को खबर दी। पुलिस मौके पर पहुँची और कैब चालक को हिरासत में लेकर बुकिंग करने वाले की जानकारी निकाली। इस वारदात ने मुंबई पुलिस के कान खड़े कर दिए हैं। मुंबई पुलिस अब अलर्ट पर है। दरअसल एक शख्स ने ऐप के जरिए सलमान खान के घर गैलेक्सी अपार्टमेंट से बांद्रा पुलिस स्टेशन तक जाने के लिए लॉरेंस बिश्नोई के नाम से ओला कैब बुक की थी। जब ओला ड्राइवर कार लेकर सलमान के घर पहुँचा तो वहाँ के वॉचमैन से बुकिंग के बारे में पूछा। कैब ड्राइवर ने बताया कि यहाँ से लॉरेंस बिश्नोई ने कैब बुक की है। लॉरेंस का नाम सुनकर वॉचमैन के पैर कांप गए। उसने ड्राइवर से दोबारा पूछा तो कैब ड्राइवर ने कहा कि इसी लोकेशन से लॉरेंस बिश्नोई ने कैब बुक की है। वॉचमैन ने यह सुनकर सीधा पुलिस को सूचना दी। पुलिस ये सुनकर सकते में आ गई। हथियारों से लैस होकर पुलिस ने कैब पर धावा बोल दिया और ड्राइवर को पकड़ लिया। ड्राइवर को कुछ समझ ही नहीं आया कि उसके साथ क्या हुआ है। वो सलमान और लॉरेंस के मामले से अनजान था। ड्राइवर ने पुलिस को बताया कि इसी लोकेशन से लॉरेंस बिश्नोई के नाम से कैब बुक की गई है। पुलिस ने कैब बुक करने वाले की जानकारी निकाली। जब पता चला कि इसके पीछे कौन है तो पुलिस भी हैरान रह गई। कैब बुक करने वाला एक 20 साल का लड़का निकला, जिसने गाजियाबाद में बैठकर ये पूरा खेल रचा। उसने ऐप पर गैलेक्सी अपार्टमेंट से बांद्रा पुलिस स्टेशन तक की कैब बुक की और बुकिंग करने वाले में लॉरेंस बिश्नोई का नाम डाल दिया। पुलिस ने फटाफट लड़के की लोकेशन निकाली और गाजियाबाद पुलिस की मदद से लड़के को गिरफ्तार कर लिया। लड़के ने बताया कि वो बस प्रैंक कर रहा था, उसे नहीं पता था कि पुलिस उसे ढूंढ निकालेगी और गिरफ्तार कर लेगी। पुलिस ने लड़के को पकड़ने के बाद राहत की सांस ली और इस बात की जानकारी सलमान खान और उनके परिवार को जाकर दी। तब जाकर सबकी जान में जान आई। पुलिस अभी अलर्ट मोड पर है, लेकिन लड़के को पुलिस ने अच्छी खुराक दी है ताकि वो ऐसी गलती भविष्य में दोबारा ना कर सके। ब्यूरो रिपोर्ट, Bollywood Pe Charcha.